हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत करता हूं मैं आपका Ok Jobs की झटका सीरीज में। देखिए, झटका सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, मैं तो बोलूंगा हर उस बंदे के लिए जो राजस्थान के नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, आज इस झटका सीरीज में हम क्या करने वाले हैं, आज हम इस झटका सीरीज में क्या करने वाले हैं, जो राजस्थान की ignp नहर है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है और क्वेश्चन भी ऐसा पूछा जाता है, अगर आपको आता है तो सही हो जाएगा, नहीं तो फिर समझ ही जाओ आप तो। अच्छा, तो इसी उद्देश्य से मैं इसका एक पार्ट करा चुका हूं, या फिर उसको आप दोबारा से देख लेना। और अब जो मैं इसका बेसिक उठा रहा हूं, रीजन बता देता हूं, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आए, कमेंट नहीं बेसिकली मेरे पास पर्सनल मैसेज आए, बोले सर एक बार ना उसको और करा दीजिए ताकि हमारी जो ignp है ना, इंदिरा गांधी नहर परियोजना है, वो एकदम से क्लियर हो जाए। ठीक है, बस इसी उद्देश्य के साथ हम स्टार्ट कर रहे हैं। और आप देखोगे कि जो स्टार्टिंग से मैं आपको लोगों को ये बताने वाला हूँ, इसके बाद कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा, क्योंकि जहाँ जहाँ आपको कंफ्यूजन होगा वहाँ वहाँ मैं आपको रोक रोक के बताऊंगा कि भाई रुक, यहाँ पे आप क्या होगे, कंफ्यूज होगे। तो देखो, इंदिरा गांधी नहर परियोजना की जो स्टार्ट हुई थी वो कहाँ से हुई थी, कंवर सेन नाम का एक व्यक्ति था, उनके पत्र से शुरुआत इनकी हुई थी। कंवर सेन कब, 1948 में इन्होंने क्या करा था, एक पत्र लिखा था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। अच्छा, अब क्या हुआ, तो अब इनके पत्र लिखने के 10 साल बाद मैं रिलेट करता चलूंगा चीजों को, ताकि क्या हो जाए, आपको याद हो जाए। 10 साल बाद क्या करते हैं, इसका शिलान्यास करते हैं कि भाई यहां पर इंदिरा गांधी नहर की जो है शुरुआत करी जाएगी। बेसिकली इसका राजस्थान नहर, राजस्थान फीडर नहर जो था इसका नाम था स्टार्टिंग में, वो सब बताऊंगा मैं आपको। जैसे जैसे आगे आगे बढ़ोगे आपके सारे जो डाउट्स है वो क्लियर होते चले जाएंगे। <clears throat> सॉरी, 10 साल बाद इसकी क्या होती है, शिलान्यास होता है। बहुत बार शिलान्यास और उद्घाटन में कंफ्यूज करके क्वेश्चन पूछा जाता है कि शिलान्यास किसने करा था, उद्घाटन किसने करा था। अभी क्लियर हो जाएगा। शिलान्यास करा था गोविंद वल्लभ पंत जी ने, जो उस टाइम पे गृह मंत्री थे। ठीक है, और ये उद्घाटन कब किया था, ये करा था, सॉरी शिलान्यास कब करा था, 31 मार्च 1958 में, 10 साल बाद। इसके 3 साल बाद क्या होता है, इसका इसका जो 3 साल बाद इसका होता है उद्घाटन। उद्घाटन का मतलब ये होता है कि इसमें पहली बार पानी छोड़ा गया था। ठीक है, और वो उद्घाटन किसने करा था, सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने। ये क्या थे उस टाइम, उस टाइम थे उपराष्ट्रपति ऑफ इंडिया। अच्छा, नौरंग दे नौरंग देसर एक वितरिका है किसकी, बीकानेर, इसकी ignp की, कहां पर है, बीकानेर में। और इस वितरिका में पानी छोड़कर इस ignp नहर को शुरू किया गया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसका उद्गम कहां से होता है और ये कौन सी नदियों पर है, सतलज व्यास नदी पर बनी हुई है। और हरिके बैराज बांध जो पंजाब में है वहां से इसका उद्गम होता है, यानी कि हरिके बैराज बांध से आएगी और ये फिर हमारे राजस्थान में एंट्री कर जाएगी। कहां से, हनुमानगढ़ में मसीता वाली हेड से। ठीक है, सारे के सारे कंफ्यूजन दूर कर दूंगा, बस आप तो लगातार बने रहो और कंसंट्रेट होके पढ़ो। ठीक, देखो ऊपर लेके चलता हूं, सारे के सारे कंफ्यूजन दूर हो जाएंगे। हरी के बैराज, हरी के बैराज, और ये ना ये जो लिखा हुआ है अभी याद करा दूंगा एक बार में ही, टेंशन मत लो आप तो। ऐसा हरी के बैराज, मसीता वाली, दातौर, मोहनगढ़, गडरा रोड। देखो अभी हरी के बैराज से कहा क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी। राजस्थान में एंट्री कहाँ से मिली थी, मसीता वाली हेड हनुमानगढ़ से मिली थी, और उसके बाद दातौर, बीकानेर, मोहनगढ़, जैसलमेर और गडरा रोड बाड़मेर तक ये चलती गई। यानी कि जो इसका जीरो पॉइंट है वो क्या है, गडरा रोड बाड़मेर है। अच्छा अब मैं इसको याद कराता हूं। देखो हम है मैं दामो, और ये देखो डर दर, हम दामोदर दा, हम दामोदर हैं। क्या बोलता है ये, हम दामोदर हैं। अगर हम दामोदर हैं तो आप याद रखेंगे हरी के बैराज से स्टार्ट होती है, मसीता वाली हेड हनुमानगढ़ में एंट्री करती है और दातौर मोहनगढ़ होती हुई गडरा रोड पे जाके खत्म हो जाती है। अच्छा अब बहुत बार पूछा जाता है कि राजस्थान फीडर नहर की लंबाई क्या है, और अगर इसकी लंबाई है तो राजस्थान में कितनी है और पंजाब में कितनी है। उसके बाद पूछा जाता है मुख्य नहर की जो है लंबाई वो कितनी है, राजस्थान नहर की लंबाई कितनी है और ignp की लंबाई कितनी है। अब एक क्वेश्चन और है, अगर स्टार्टिंग में इसका नाम क्या था, राजस्थान फीडर नहर था या राजस्थान नहर था, तो ignp नाम इसको कब मिला। देखिए यहां पे मैंने आपको बताया था, क्या बताया था, 48 में इसका क्या रखा गया था, प्रपोजल रखा गया था। और इसका अगर मैं रिवर्स कर देता हूं, यानी कि 84 कर देता हूं, 2 नवंबर 1984, उन्नीस सौ चौरासी को क्या रख दिया गया था, इसका नाम इंदिरा गांधी नहर परियोजना रख दिया गया था। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, आगे भी पूछा जाएगा, इसलिए याद रखना मेरे मित्र। अच्छा देखो, राजस्थान फीडर नहर की जो लंबाई है वो टोटल 204 है, याद रखना 204 है, जिसमें से 34 किलोमीटर तो राजस्थान में है और 170 किलोमीटर कहां पर है, पंजाब में है। ठीक है, उसके आगे जैसे ही बढ़ता हूं तो मसीता वाली हेड से और दांतौर तक का जो पार्ट है उसको बोलते हैं मुख्य नहर, जिसकी लंबाई कितनी है, 189। कितनी हो गई, 189। अब ये बोलते हैं कि राजस्थान नहर कौन सी है, फिर राजस्थान नहर है मसीता वाली हेड से मोहनगढ़ तक को हम बोलते हैं राजस्थान नहर, जिसकी लंबाई कितनी है, 445, यानी 445। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, अब ये बोलेगा कि टोटल लंबाई जो है ignp की वो कितनी है, तो देखो 445 तो ये, 445 ये और 204 ये, चूंकि राजस्थान नहर इतनी है और यहां से यहां तक कितनी है, 204 है, तो अगर आप 445 को 204 में ऐड करेंगे तो आपको मिलेगी ignp की टोटल लंबाई, और वो कितनी है अभी 649, यानी कि 650 में एक कम। ठीक है, रिलेट करो, याद रहेगा लॉन्ग टाइम तक, एक बार रिवीजन कर लो, मजा आ जाएगा, याद हो जाएगा। ठीक है जी। अच्छा, अब मैं आगे की तरफ बढ़ता हूं और आगे की तरफ मैं आपको बताता हूं जो इंदिरा गांधी नहर परियोजना है इसके अंतर्गत लिफ्ट नहरें और ब्रांचेस कितनी है। देखिए ब्रांच मैं ट्रिक से याद करा चुका हूं। लिफ्ट अगर मैं लिखता हूं, लिफ्ट अगर मैं लिखता हूं तो मैं लिखता हूं एल, और अगर मैं सेवन लिखता हूं तो मिलता है मेरे को सेवन। देखो दोनों को रिलेट करो, कुछ कॉम्बिनेशन बैठ रहा है, अगर कॉम्बिनेशन बैठ रहा है तो आपका क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। एल बोले तो लिफ्ट और सात बोले तो सेवन, यानी कि लिफ्ट नहर कितनी है, सेवन है। ठीक है, अब बोलते हो ब्रांच कितनी है सर, तो ब्रांच को मैं लिखता हूं बी, और बी को अगर मैं रिलेट करता हूं नाइन से तो ये दिख रहा है, लेकिन एक बात ध्यान रखना, ये आपको कंफ्यूज करेगा, ऑप्शन को देखकर आप लगाओगे आठ पे, तो मेरी बातों को याद करना, आठ की जगह पे आपको टिक करना है नौ को। ठीक है, और अगर आप ऐसा कर देंगे तो आप आपके प्रतिद्वंदी से ऊपर पहुंच जाएंगे। नेक्स्ट बढ़ता हूं, अब जो लिफ्ट नहरें हैं सात, इनको बहुत डिटेल से मैं एक वीडियो में करा दूंगा। ठीक है, उससे क्या होगा, आपका जो कंफ्यूजन है वो दूर हो जाएगा सदा मदा के लिए। और अभी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ क्या ब्रांचेस। ठीक, तो ब्रांचेस की तरफ मैं बढ़ता हूँ तो आपके लिए मैं एक छोटा सा मैप लेके आया हूँ, और ये मैप थोड़ा हेजी हो गया है, और हेजी अभी ठीक है, एक बार टेक्निकल टीम देख लीजिए, ये दिख रहा है आप लोगों को? अगर दिख रहा है तो मेरे को बता दीजिए आप।
दिख रहा है सर, दिख रहा है।
ओके सर, देखिए यहाँ पे ये क्या है, हमारी ignp है, और ignp अगर है तो इसमें मैं बताऊंगा आपको ब्रांचेस और लिफ्ट नहरें। लिफ्ट नहरें नेक्स्ट पार्ट में होगी, और अभी मैं बताऊंगा क्या ब्रांचेस। देखिए टोटल ब्रांचेस कितनी है, नाइन। अब वो कहां पर है और उनका सीक्वेंस क्या है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, और वो मैं बता देता हूं आपको। देखो यहां पर लिखा हुआ है मसीता वाली ब्रांच, यानी कि मसीता वाली शाखा, और अगर लिखा हुआ है तो ये तो आपको पता ही है, मसीता वाली से क्या होता है, एंट्री होती है इसकी। तो जो दो क्या है ब्रांच है, कौन कौन सी, सूरतगढ़ और अनूपगढ़, ये कहां पर है, गंगानगर में। याद करा रहा हूं, देखो गढ़ गंगा, गढ़ गंगा, दोनों के दोनों जो गढ़ है वो गंगा में है, यानी कि गंगा नगर में है। कौन सा, सूरतगढ़ और अनूपगढ़। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ता हूं, पूंगल, दांतौर और बिसरलपुर, ये तीनों की तीनों बिक चुकी है। कहां पर है, बीकानेर में है। इस पे लिख देता हूं मैं बीकानेर। ठीक है, अच्छा उसके आगे बढ़ता हूं तो एक आती है चारण वाला, जिसे हम बोल देते हैं कभी कभी वारन वाला, और चाबी जे, ठीक है ना, चाबी जे, यानी कि चारण वाला जो है, चारण वाला, वो है चा बी जे, यानी कि बीकानेर और जैसलमेर में। तो यहां से आप एक चीज देखेंगे कि यह एकमात्र ऐसी ब्रांच है जो दो जिलों में जाती है। कौन कौन से में? बीकानेर और जैसलमेर में, ठीक है। इसके बाद आती है शहीद बीरमल, शहीद बीरबल ब्रांच और सागरमल गोपा ब्रांच, जो भी शहीद हुए थे। आपने पता होगा, मैंने बताया था आपको। अच्छा, मैंने बताया था आपको सागरमल गोपा जो है वो कहाँ से रिलेटेड थे? जैसलमेर से रिलेटेड थे, ठीक है। तो ये जो दोनों की दोनों शाखाएं हैं ये कहाँ पर है? जैसलमेर में, यानी कि जिसके आगे शहीद लग जाए, जिसके आगे शहीद लग जाए वो कहाँ पर है? जैसलमेर में। एक कंफ्यूजन और बता देता हूं, बीरबल जो दिवस है वो कहाँ पर मनाया जाता है? बीकानेर में मनाया जाता है, या फिर मनाया गया था, अभी नहीं, मनाया गया था। और वहां पे अभी बेसिकली एक क्या लगता है, फेयर, विलेज फेयर भी लगता है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या आता है, ये हमारी कितनी हो गई है, आठ हो चुकी है। एक क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है और वो ये है कि इसके बाईं तरफ से, इसके बाईं तरफ से ऐसी कौन सी शाखा है जो इसकी से निकाली गई है, और वो है रावत सर ब्रांच हनुमानगढ़ से। बहुत बार पूछा जाता है, इसको भी आप याद रखना। देखिए ब्रांच आपकी कंप्लीट हो चुकी है, अगर मैं एक बार रिवीजन कराना चाहूँ तो करा भी सकता हूँ, लेकिन मैं नहीं कराऊंगा क्योंकि ये क्या है, ऑनलाइन क्लास है, आप इसको दोबारा से देख सकते हैं। अच्छा, इसके बाद अब मैं बताता हूँ आपको लिफ्ट नहरें। मैं एक बार टाइम देख लेता हूँ सर। हाँ जी, देखिए दस मिनट हो, हो चुकी है, तो आप टेंशन मत लीजिए, पाँच मिनट और लगेगी और इसको फिनिश कर देंगे अपन। लिफ्ट नहरें मैं नेक्स्ट क्लास में करवाऊंगा, नेक्स्ट पार्ट में करवाऊंगा। थोड़ा सा बता देता हूँ, देखिए बहुत ट्रिकी है। कंवर सेन जो है वो कहाँ, उसका पुराना नाम क्या था? कंवर लूण लायो, कुंवर लूण लायो। तो इसका मतलब क्या हुआ? लूणकरण, लूणकरण लिफ्ट नहर, जो इसका पुराना नाम था। है कहाँ पर? एक लिफ्ट नहर ऐसी है जो बीकानेर में नहीं है, बाकी सारी की सारी बीकानेर में भी है, समझ रहे हो। एकमात्र एक ऐसी लिफ्ट नहर तेजाजी है जो सिर्फ बीकानेर में है। सब कुछ करवाऊंगा, डिस्ट्रिक्ट भी याद करवा दूंगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ता हूं। जैसे कंवर सेन बता चुका हूं मैं, बीकानेर गंगानगर में है। पन्नालाल बारूपाल बीकानेर नागौर में है, पन्ना नागौर, ठीक है। डॉक्टर करनी, करनी को लात मारेंगे, बच्चा लात मारेगा, इस, इसका मतलब ये हुआ डॉक्टर करनी सिंह जो है लिफ्ट नहर है, इसका पुराना नाम क्या था? कोलायत लिफ्ट नहर, ठीक है। और गुरु जम्भेश्वर, गुरुजी फौलादी है हमारे, उसका नाम क्या था? फौल, फलोदी लिफ्ट नहर। सब कुछ करा दूंगा, टेंशन मत लो, अभी आगे बढ़ रहा हूँ। अच्छा एक बात और बता देता हूँ मैं कि जो ignp है इसकी दो उपशाखाएं हैं। इसकी दो क्या है? उपशाखाएं हैं। एक तो है लीलवा दीघा और एक है बरकतुल्ला खां, तो इनको भी याद रखना। अच्छा एक क्वेश्चन और बता देता हूं मैं, बहुत बार पूछा जाता है, जो ignp है इसकी जो कुल वितरिका है, उनकी लंबाई कितनी है पूछा जाता है, और वो कितनी है, चौरानवे सौ तेरह किलोमीटर, याद रखना। एक क्वेश्चन मेरे को और याद आया अभी, वो भी कई बार कभी-कभी पूछ लिया जाता है, थोड़ा टेक्निकल है, मैं उसको भी बता देता हूँ। देखो अभी मैंने बताया था आपको जो ignp, ignp की टोटल लंबाई है वो है छह सौ उनचास, अगर वो टोटल पूछता है तो, लेकिन अगर वो पूछता है राजस्थान में कितनी है तो देखो यहाँ से कॉमन सेंस लगाओ, चूंकि राजस्थान में कितनी है, सिर्फ चौंतीस है। कौन? राजस्थान फीडर नहर, क्योंकि एक सौ सत्तर तो पंजाब में है, और अगर एक सौ सत्तर पंजाब में है तो चार सौ पैंतालीस में मैं क्या जोड़ूंगा, सिर्फ चौंतीस जोड़ूंगा, ठीक है। या फिर ignp की जो टोटल लंबाई है उसमें से एक सौ सत्तर घटा दूंगा, जो आएगी वो मेरी ignp की लंबाई सिर्फ राजस्थान में आएगी। थोड़ा दिमाग लगाओ और जो आपका पढ़ने का तरीका है वो बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट पे बढ़ता हूँ तो मेरे को मिलता है ये इंदिरा गांधी नहर है और इसमें कुछ ज़्यादा वो है नहीं, कोलायत लिफ्ट नहर, ठीक है, ये आपके लिए इमेजेस है। तो अभी आपने देखा होगा दस बारह तेरह मिनट में मैंने कोशिश करी है आपको बहुत अच्छे से बताने की, बताने की नहीं बेसिकली याद कराने की। तो अगर आप लोगों को ये हमारी झटका सीरीज़ पसंद आ रही है तो हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए झटका सीरीज़ ऑफ Ok Jobs. और लाइक कमेंट शेयर, मेरे को पता भी नहीं है क्या क्या होता है, लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब ये सब कर दीजिए, क्योंकि इसमें आपके पैसे नहीं लगते और हमें क्या मिलता है, मोटिवेशन। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।